अब इस डख को अगर हमें अपने computer graphics पे बनाना है तो इस डख के हम curve point को चेक करेंगे जैसे हमें head पे एक curve point ये मिला है this and this फिर एक neck का हमें curve point मिला है this नक का जो टर्न है उस पर करव पॉइंट मिलना मुझे ऐसा फिर विंग पर हमें करव पॉइंट मिलना है ऐसा फिर इसके विंग के टर्न जो है उस पर भी हमको करव पॉइंट मिलना है फिर इसका बेस है इस पर करव पॉइंट मिलना है इसका नेक है और नेक पर हमें करव पे हम आउटलाइन एक्कॉर्डिंग टू कर्व हम इसको ट्रॉ करेंगे तो हमारी आउटलाइन कुछ इस तरह की बन जाएगी बट अगर हमें कोई ऐसा option मिले ऐसा offer मिले कि हमें एक नया object बनाना है हमें एक duck बनानी है और duck एकदम नए concept की होनी चाहिए एक नए style की होनी चाहिए जो outer shape है उस shape में हम ये देखते हैं कि हमारे इस shape में कितने कर्व हैं जब हमारे कर्व मिल जाते हैं तो उस कर्व के range के हिसाब से हम उस पे node apply कर लेते हैं point लगा लेते हैं और बाद में उस सारे point हम जोड़ देते हैं तो हमको मेरा ऐसा shape जो सामने हमारे screen पर दिख रहा है वैसा दिखने लगेगा जितने भी हमारे node है उस node के line shape बना लेंगे और फिर उसको हम हमारा deck का outer shape हमें मिल जाता है और उसे computer पर कैसे बनाते हैं यह मैं आपको दिखा रहा हूं नोट के हिसाब से हमने जो उसका curve पॉइंट था एकॉर्डिंग कर पॉइंट हम उस पे shape ड्रॉ करते हैं outline से और outline का shape ड्रॉ करने के बाद हम shape tool से उसके note को अगर कुछ हमें set करना है उस note को हम पहले set कर लेते हैं अपने average के हिसाब से हमें यह job बनाना होता है क्योंकि जैसा हम note shape करेंगे वैसा object हमारा बन के आएगा हमने note set कर लिया जो भी note आगे पीछे करने हैं हमने उसको sub को set कर लिया और अब सारे note को हमने select कर लिया और two curve किया two curve करने के बाद जो हमारी outline है पहले हम shape tool से उस outline को primary level पे एक उसका curve shape ले लेते हैं और उस curve shape को लेने के बाद हम उस पे ठीक से उसे set कर लेते हैं क्योंकि यह अभी primary level पे हैं इसके बाद इसके note के recording हम इसके shape को पहलर इस side का note और उस side का note के जो angle है वो 180 degree के उपर होने चाहिए अभी जैसा आप देख रहे हैं पहला इस टेप बनाने के बाद हमने उसके यह copy कर ली और यहाँ पर आपको detail मिलेगा देखिए इसमें जो यह angle type का निकल के आ रहा है head में और neck के बीच में तो उसके note को हमने select करके 180 degree पर smooth किया इसको तो यह देखिए एक दम smooth हा गया गोल हो गया यह इसी तरह हम इसके neck के पास को जूम करेंगे और neck को थोड़ा सा आगे बढ़ाएंगे ताकि इसमें curve set आ जाए और curve set आने के बाद इसको हम फिर से सारी note पर काम कर रहे हैं एक्टम accurate होना चाहिए smoothness का ध्यान रखेंगे और फिर हम इसको shape दे देंगे अब जाके तुआ final shape पर यह आ रहा है और अब इसको भी तोड़ा बाहर निकाले ताकि इसका curve smooth हो जाए और यह हमारा duck outer shape त्यार हो गया इसको एक हम dark set दे देंगे अब dark set देने के बाद टक का एक light gray color देने के बाद pencil tool से अब इसकी wing बना रहे है state line लेकर के एक outer area लिया विंग के लिए और इस outer area से body select करके intersection कर देंगे यह intersection body के अंदर के part को ले लेगा इसको dark कर देंगे body का upper part और right part ठीक है lower part को हम थोड़ा सा नीचे curve करके shape दे देंगे और यह shape हमारा यह ऐसे करके shape of हमारा आ गया अब विंग को छोटा करेंगे और इसको white color दे देंगे तो उपर रहे हमें लगदा थोड़ा चोटा जादा है थोड़ा सा बड़ा कर देंगे और आपस में इस white wing और gray wing को blend करेंगे और blend का step five रखेंगे blend tool लेकर के white और gray को हम blend कर देंगे अब face के पास हमें beak बना रही है beak में भी वही logic होगी beak की outline डख लेंगे ऐसे state state outline फिर इस पे shape tool पे जाके select करेंगे to curve करेंगे और curve करके हम इसको इसको हम shape में convert कर रहे है इस तरह हमारा एक यह beak त्यार हो रहा है beak को smooth करेंगे और इसको yellow color करके थोड़ा सा red मिला देंगे lemon इसकी eyes बना रहे है पहला circle इसको red कर रहे है इसको थोड़ा चोटा कर रहे है यह circle yellow कर रहे है और इसको चोटा कर रहे है और यह circle हमारा blue या black जो भी करना हो कर देते हैं तोड़ा set करते हैं कहां पर रहना चाहिए अब ठीक है और इस तरह आप देखेंगे कि हमारा duck तयार हो गया कोशिश करिएगा बनाईएगा इसको कोई problem हो हमें call करिएगा पसंद है तो लाइक जरूर करिएगा और इसको subscribe करिएगा ताकि मैं अगला वीडियो आपको दे सको okay thank you